तो दोस्तो आज हम फिर आपके लिए एक बहुती सुन्दर सा सिंपल नेक को डिजाइनर लुक देना बताने वाले हैं जिसके लिए दोस्तो हमने यहाँ पर अपना एक राउंड सुीठ हाट काटा हुगा है इसे आप आसानी से काट सकते हैं साथ ही दोस्तों डिजाइनर लुक देने के लिए हमने यहाँ पर अपनी एक ट्रेंगल वाली लैसली है इसमें से हम दोस्तों एक एक ट्रेंगल काटके अलग-अलग कर देंगे जिससे के बहुत सुंदर डिजाइन बनकर तयार होगा इस परकार से हम इनको अलग-अलग कर दे इसकी मदब से हम बहुत सुन्दर सा डिजाइन आपको बना कर दिखाने वाले हैं और इससे पहले हम आपको अपना एक छोटा सा मैसीज देना चाहते हैं दोस्तों मैसीज ये है हमारी एक वेबसाइट है जिसका नाम है www.rooffashionpoint.com जहां पर आप बहुत ही खुबसुरत खुबसुरत बलाउस के डिजाइन्स, कूर्ती के डिजाइन्स और आप अपनी फैब्रिट एक्टर्स के आउट्फिट्स के बारे में भी जान सकते हैं मतलब कि उन्होंने कौन सी ड्रेस कौन से फंक्शन पर पहनी हुई है अगर आप इन सब चीजों में इंट्रेस्ट रखते हैं तो हमारी वेबसाइट पर भी जरूर करें तो दोस्तों इस नेक को बनाने के लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले तो अपने इस नेक को सिंपल ही अपने कुर्टी के कपड़े पर चिपका लेंगे और चिपकाने के बाद में नॉर्मल तरीके से अपनी कुर्टी पर बना लेंगे तो देखी दोस्तों ये हमने neck को normal तरीके से बना लिया है और इसके बाद जो नीचे की तरब जो हमारा design लंबा बनने वाला है वो बनने वाला है उपर से लेके नीचे तक साड़े 14 इंच पर तो यहां से हम सीधा सीधा तिरिशा निशान साड़े 14 इंच पर कुर्ती के 20 सेंटर में लगा देंगे यह हमने यहाँ पर निशान लगा दिया है और इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है आपने जो औरे पटी लिए है इसको यूज़ करना है तो इसको कैसे यूज़ करेंगे आपको इसको neck के किनारी पर इस तरीके से बिलकुल neck की shape में attach करना है नीचे से लेके उपर तक तो दोस्तों यहाँ पर हमारे neck का जो corner है वो आ चुका है यहाँ पर आपको क्या करना है machine को इस तरीके से उठाना है और उठाने के बाद अपनी पटी को इस तरीके से दोबारा से इसको उपर fold करना है और fold करने के बाद में आपके corner से आगे की तरब जितना भी कपड़ा निकलता है और यहाँ पर जो corner बन रहा है corner से लेके यहाँ तक आपको एक सीधी स्लाई इस तरीके से लगानी है तो देखे दोस्तों यहाँ पर बहुत ही finishing के साथ हवारा corner जो है वो निकल आया है और दोस्तों यहाँ पर आके आपको कोई भी corner नहीं बनाना है यहाँ पर आपको क्या करना है अपनी इस पट्टी को इस तरीके से हलका हलका कुर्टी की 20 सेंटर में ही सीधा गुमाना है तो corner बनाने के लिए आपको क्या करना है आपको इस तरीके से अपनी पट्री को double fold करना है ऐसे और double fold करने के बाद में आपको नीचे की तरफ से इस तरीके से fold कर देना है जिस से के आपको यहाँपर finishing के साथ corner बन जाए ये देखिए कि अब आपको अपनी पट्टी की दूसरी वाली साइड पर भी लगानी है सेम इसी तरीके से आपको पट्टी को स्टिच कर देना है इस साइड पर भी लेकिन यहाँ पर stitch करते ररते आपको क्या करना है दोस्तों आपने जो यह triangle कट किये हैं इन triangle को भी use करना है तो triangle आप अपने एसाब से लगा सकते हैं जितनी भी दूरी आपको इनकी पसंद हो तो देखिए दोस्तों बड़ी ही finishing के साथ हमने यहाँ पर अपनी पट्टी को और triangle को लगा लिया है इसके बाद दोस्तों आपको इसमें क्या करना है आपको पहले तो finishing के साथ इस पर प्रेस लगा लेनी है उसके बाद ही आपको यह वाली सिलाई लगानी है इसके बाद दोस्तों इस neck को खुबसूरत करने के लिए हमने यहाँ पर कुछ पट्टियां बनाई हुए जिनकी चौड़ाई quarter inch है इनको हम कैसे use करेंगे देखी दोस्तों पहले हम एक पट्टी इस परकार से लेंगे और neck के जो corner है इस corner पर इस तरीके से यहाँ पर set करेंगे इस तरीके से दोस्तों हम दो पट्टी इधर और दो पट्टी इधर और दो पट्टी इधर सिलाई की मदद से चिपका देते हैं तो देखी दोस्तों हमारा आज का ये neck design जो है बिल्कुल finishing के साथ तयार हो गया है आपको हमारा आज का ये neck design जैसा रगा ये आप हमें comment करके जरूर बताएं साथ ही अगर आपने हमारे चैनल को अभी भी subscribe नहीं किया है तो जल्दी जल्दी subscribe कर लें और घंटी के icon को ग्लिक जल्दी से कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की notification आपको समय समय पर मिलती रहे दोस्तों अगर किसी कारण notification नहीं मिल पाती है तो आप हमें हमारी website पर भी follow कर सकते हैं जिसका नाम है www.roofashionpoint.com